और इस वीडियो का जो टॉपिक है दोस्तों यह हमारे लॉफ एक्टेक्शन से लिटेट है और लॉफ एक्टेक्शन का यह वीडियो नंबर फीफ्ट है दोस्त आपके मन में कभी एक क्वेश्चन आया होगा कि हम लोग क्या करते हैं जो कुछ हमें इचीव नहीं करते हैं चा इंपटेंस है क्या डिफरेंस है डिस्टिनी लाक एन लॉफ एक्टेक्शन हम डेश्टिनी पर छोड़ देते हैं अपने किस्मेट करते हैं उसका रिजन क्या है दोस्तों यह जो लॉफ एक बार आपको रिमाइंड करा दें से लिज्ट क्या है बेस्ट होना हमारा इनरजी करता है और आनी से को बताया है कि एक्वेस के मादर से एक्सक्याइन के मादर सब्सक्राइब जाने है कि आवर डिजाए और गोल्स आर मेड़ नेनर्जी एन्पेस्पिक प्रिक्वेसिघ्वेंसी होता है और वही डिसाइड करता है कि energy level अपका क्या है, आपके सोच के साब से, आपके thinking के साब से, आपके belief के साब से, और अपके action के साब से, आपने frequency को control भी कर सकते हैं, इसको भी मैंने डिस्कस किया लाज के वीडियो में, कि कैसे आपको control करना है, और कैसे सही आपको frequency generate करना है, आगे बढ़ाते हैं और अपने काम को करते हैं, तो दोस्तो जो हमारा source of frequency मैंने पहले डिसकस किता, feeling, thoughts, belief and action, अब आईए हम देखते हैं कि हमारा कैसे belief और कैसे feeling और thoughts किसी situation में काम करता है, जिसका नतीजा क्या होता है, अगर हम बात करें आपको एक cycle of attractions की, कि हमारे जो cycle है, जो चक्र है, यह कैसे attract करता है, इसका क्या cycle है, क्या इसका steps है, तो दोस्तो आप इस diagram के माध्यम से देख सकते हैं, किस diagram में मैंने बताया situation, feeling, thoughts, belief and action की frequency हो गए, इसका like, attacks, like and results, देखिए जब हम किसी भी situation में रहते हैं, तो situation के हिसाब से क्या हमारा feeling और thoughts generate होता है, जैसे situation क हम अगर situation पे हमारा control नहीं है, पहला बात तो यह है, कि हम जो भी आपके सामने हो रहा है, कोई जरूर नहीं कि आपके सब control में है, वो आपके beyond है, अगर कुछ होता है, तो आपका उसमें feeling क्या है, thoughts क्या है, यही सबसे महत्पूर्ण है, और इसी को ध्यान देना है, कि हम कैस कैसे उसको सोचते हैं, कैसे उसको feel करते हैं, उसे हमारे frequency को generate करता है, तो दोस्तों, अगर situation में आप सही सोच है, आपके सही feeling है, तो आपका जो frequency क्या होगा, positive frequency होगा, और आपका जो negative सोच है, और आपकी सोच सही नहीं, आपकी feeling सही नहीं, अगर बुरा situation है, तो उसमें क्य आपका जो मंचा है रिजल्ट आप नहीं पराटकर से तो आपको इस समझ में आ गया है कि cycle of attraction क्या है cycle of attraction यही है कि situation आएगी आपके सामने situation में आप कैसे deal करते हैं कैसे आप feel करते हैं कैसे thoughts generate करते हैं आपका beliefs कैसे त्यार होता है उसके इसाब से आपको action लेना होता है और उसके बाद आपको result मिलते हैं अब हम बात करें दो तरह की होते हैं negative cycle of attraction और positive cycle of attraction अब थोरा इसको हम सच्छे से समझते है negative cycle of attraction क्या है when we create negatively to negative situation we create a negative cycle of attraction जब कोई चीज बुरा है आपके सामने बुरा हो रहा है negative situation से आपके favor में नहीं है आपके लाइक नहीं है आपके against है आपके लिए नुकसंदाएक है वो बुरा situation है और उसमें जो आप बुरा तरह से सूच रहे हैं तो आपको क्या बोलते हैं उसको negative cycle of attraction बोलते हैं जैसे माली जिए मैं जामपल के माध्यम से आपको explain करना चाहता हूं जैसे माली आपको किसी केस से आपको किसी ने धोखा दे दिया आपको किसी ने आपको डिच किया आपके विश्वास पर खारा नहीं उतरा उसकेस में क्या किजिएगा आप अपने किसमत के खुजिए कि नहीं यह मेरे साथ हो गया ऐसा ही है यह गलत हो गया है मैं तो और बरबाद हो जाऊंगा यह हो गए अगर ऐसा सोच है आपका तो यह आप negative cycle है और इसी को पोजिटिव लेते हैं चलो उसने अच्छा हुआ मुझे धोखा दे दिया चलो मेरे लिए learning lesson है अब मुझे क्या आगे करना है इस पर ध्यान देना जो मैंने पहले जो step या process मैंने सही नहीं अपनाया हो गलत किया है उसको छोड़ना है उसे आपको सीखने को कुछ मिल गया और आप उसको लेकर अगर सही आगे वरते हैं तो इसको क्या बोलते हैं positive cycle of protection यानि कि negative situation में भी आपको कैसे positive रहना है positive cycle of protection कैसे पैदा करना है यह फोला आपके पर complete depend कर रहा है तो अगर हम जो बात करें कि आपका positive cycle of protection से और कहा जाता है कि 20% of life is not our hands but the good news is that the rest of our life is in our hands और our control यानि कहने काने का मतलब यह है कि हमारे जो life का control 100% तो नहीं है बट 80% हमारे life का control है हमारे उपर और no one knows which situation is destiny or attraction देखिए हमारा जो situation से मैंने पहले ही बताया था जो situation से जो घटना है जो चीज़ा आपके सामने हो रही है उस पी आपका control नहीं है उस पी आप कैसे react कर रहे हैं आपकी feeling क्या आपकी thoughts क्या है उसको ले side करेंगा कि वह situation आपके लिए फायदे मंद है कि लुकसान दायक है और आप इस वीडियो को अगर conclude करें तो conclude करने का मतलब यही है कि लोग बोलते हैं कि जो हमारा क्या है यह luck मेरा खराब है चीज़ नेचुरल हो गया ऐसे नेचुरल कुछ भी नहीं होता है जिस पर nature का control र क्या है यह क्या है यह आपके control में है कि और सामय वाला गाली दे रहा है तो आप इसको control कर सकते हैं कि आपको क्या करना है उस situation में को कैसे handle करना है को कि यही है तो कहने का मतलब यह है कि कोई चीज़ लक नहीं है हमान के चले 100% life हमारा control है जो हमारे control में उसी के प्रतियम को react क जो को होने दीजिए लेकिन जिस पी आपका control है उसको आपका control किजिए उसके साफसे अपने situation को समझे और situation को समझ के उसको feel किजिए अच्छे से उस पर thoughts सही है रही है और आपका belief बनाई है और उसको positive vibes के साथ आगे बढ़िए और अपने goal को हासिल किजिए दोस्तों मैं आ लाइक शेयर किजिए कोई comment है तो comment के माधिम सकते हैं मिलते हैं आपसे नेक्स वीडियो में नए topic के साथ अब तब खुस रही है मुस्कुराते रही है अपने goal के प्रतिया करका काम कीजिए